आज मैंने जिरियंद्र चौधरी का स्टेटमेंट दिखा है उसने कहा है कि ग्रेटर तीप्रा लैंड तीप्रासा को कभी नहीं मिलेगा मैं कम्यूनिस्ट को एक बात बोलना चाहता हूँ आपने हमें क्या दिया दस साल निपेंच चक्रवर्ति का राज उसके बाद 25 साल मानिक बावुका राज 35 साल में आपने दिप्रासा को 39 में सबसे गरीब जन जाती को बना कर रखा सबसे पीछे, सबसे गरीब जिसके पास नौकरी नहीं था जिसके पास एजुकेशन नहीं था आपने हमें इतना पीछे रखा आप कॉमिनिस्ट ने ADC को उपोस किया लेकिन आप रोक नहीं सके आपने बिजे रंखल को उपोस किया लेकिन तीन सीट बिजे रंखल लेकर आया आज आप मेरा ग्रेटर तीप्रालैन को उपोस कर रहे हो खुद तो कुछ नहीं कर सके लेकिन आज तीप्रासा का आशा को आप तोड़ना चाहते है लेकिन मैं आपको एक बाद बोलना चाहता हूँ मेरे जिन्दगी में मुझे तीप्रा लैंड मिले या ना मिले एक ना एक दिन तो तीप्रा लैंड तीप्रासा को मिलेगा और मैं उस दिन का इंतजार करूँगा और आप अगर हिम्मत दिखाना चाहते हैं कम्मिनिस लोग तो बॉक्सनगर और धनपुर में मदद मांगने क्यों आए बीजी पी को तो हरा नहीं सकते बंगाल में ममता बैंजी को हरा नहीं सकते केरला में कॉंग्रेस से हार रहे हो रोज लेकिन धुर्पुरा में तिप्रा मौथा को नीचे दिखाने के लिए आप कोशिश कर रहे हो असल में आपके जमीन से आपका पावर आपके पेर के नीचे से बिसल रहा है तो मैं आप सब को एक बाद बोलना चाहता हूँ तिप्रासा अपना Constitutional अधिकार मांगेगा आप हमारे साथ नहीं है कुछ फरक नहीं पड़ता आप हमारे साथ पहले भी नहीं थे जिर्फ वोट के लिए आपने हमें इस्तमाल किया अब तिप्रासा बेकूफ नहीं है अब तिप्रासा अपना बच्चा का भवशे के लिए फाइट करेगा और उसी को वोट करेगा जो तिप्रासा का अधिकार के बारे बात करें इस बोबागरा श्पीकिंग फर तिप्रासा फोर अल तिप्रासे